सावन के महिने में जो शिव का ध्यान लगाए हर कर्मों से मुक्तिपा वो स्वेम सिद्ध हो जाए नमस्कार मैं हूँ प्रीती दिकारी आप के साथ और आप देख रहे हैं चर्चा में आप चर्चा में बात होगी शिव जी को अर्पित सबसे प्रीय महिने के बारे में यानि की शावन महिने के बारे में दोस्तों सावन महिना इस धर्थी को अपने अमरित वर्षा से हर्याली की चादर तो उड़ाता ही है पर साथ में लोगों को धार्मिक आस्ता से भी बांधी रखता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को सावन का महिना अत्यन्थी प्रिय है जो सकरात्मक शक्ति, शुद्धी और ध्यान सिद्धी के लिए प्रसित है सावन के पहले सोमवार के साथ ही भगवान शिव की अरात्ना की जाती है और इसी दिन से कावड यात्रा भी शुरू होती है जिसमें भाग लेने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं और आज किस एपसोर्ट में हम जानेंगे कब से शुरू हो रहा है सावन का सोमवार क्यों सावन का महीना है इतना खास और क्या है कावड यात्रा का रहस्या तो चलिए शुरू करते हैं इस साल सावन का महीना बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस साल सर्वसिधी योग के साथ पहले सुमबार की शुरुवात हो रही है इस साल यानि के 2024 में सावन के सुमबार और कावड यात्रा 22 जुलाई 2024 से शुरू हो रही है जो नीस अगक 2024 तक चलेगी जो पूरे 500 वार भगवान शिव को अराध्ना पूरे जोरो शोरो पर रहीगी इस पूरे महिने के दौरान सभी लोग अपने पूरे श्रद्धा भाव से फुले भाबा को प्रसन करने का पूरा प्रयास करते हैं तो चलिए जान लेते हैं क्यों है सावन का महिना इतना खास ऐसा माना जाता है कि श्रिष्टी के पालनहार भगवान विष्णू देश्यनी एकातशी पर 6 महिने के लिए योग निद्रा में चले जाते हैं और उस दौरान भगवान शिव श्रिष्टी के संचालन के रूप में इनका उत्तरदाइत्व अपने हाथ में लेते हैं भगवान शिव जिन्हे हिंदू पंश प्रंथों में देवों के देव महादेव के उपाधी दिल गई है जिन्हें शिव, शंभू, आधी योगी, शंकर आधी के नाम से भी जाना जाता है जनका वर्णन हमें शिव पुरान में उल्ले खित मिलता है वै एक मात्र ऐसे भगवान है जिनको शद्धा भाव से चड़ाया हुआ एक लोटा गंगा जल से भी प्रसन ने किया जा सकता है श्याद इसलिए ही उन्हें भोला बंडारी भी कहते हैं जिन्हें सिर्फ भगतों की आस्था से मतलब है, उनके कर्मों से नहीं वैस मा से जुड़ी एक कथा भी सामने निकल कर आती है ऐसी मानिता है कि समुझर मंधन के दौरान हलाहल नाम का विर्ष भगवान शिप ने अपनी कंठ में धारन किया था जिसे उनके गले में हो रही जलन और पीड़ा को कम करने के लिए सभी देवी देवताओं ने उन्हें बेल पत्र के साथ जल अपित करना शुरू किया तब से ही शिव जी प्रसन हुए और तब से श्रावन मास में शिव जी का अरात्ना का महत्व और भी जादा पढ़ गया इसी के साथ ही कावड यात्रा की भी शुरुवात होती है जिसकी मानेता अलग अलग कथाओं से मिलती है जिन में से एक है शिव भक्त रावन से चुड़ी समुद्रवंधन के दोरान नकरात्मक शक्तियों ने भगवान नीलकंट को खेल लिया था तब रावन ने महादेव को नकरात्मक शक्तियों से मुक्त कराने के लिए रावन ने ध्यान किया और गंगाचल भरकर ये पुरा महादेव का अभिशेक किया जिसे महादेव नकरात्मक उर्जाव से मुक्त हो गए थे तबी से कावड यात्रा की परंपरा भी प्रारम हो गई जिसे सबसे कटिन यात्रा में से एक माना जाता है इसके भी कई प्रकार हैं जिनमें सामाने कावड, डाक कावड, जाकी कावड, खड़ी कावड और दंडवच कावड प्रचलित है इनके प्रक्रिया भी अपने आप में अलग है यात्रा शुरू करने से पहले शृधालू बास की लकड़ी पर दोनों और कलश के साथ किसी पवित्र स्थान पर पहुँशते हैं और गंगाजल लेकर लोटते हैं इस कावड को लगतार यात्रा के दोरान अपने कंधे पर रखकर यात्रा करते हैं इस यात्रा को कावड यात्रा और यात्रियों को कावड या कहा जाता है शिवाले से लाए हुए जल को पूजन के बाद पूरे घर में छुड़का जाता है और सुक्षम्रिती की कामना की जात Namaskar